आधो कि अधो पीड़ा अधो हैं पूलो है वूर्ञ पूलोग ओंग जो हम लोग तेक फरन की नई क्लास में फिर से आ गए हैं हम लोग का रोब की प्लाशेश चल लहीं थी जिसमें लोगने सुच रोबो और स्विच रोबो बनाया था जिससे हम लोग स्विच से रोबो को कंट्रोल कर रहे थे तो उसी की कर्म में चलिए हम लोग आगए स्टार्ट करते हैं कि आगए और जिस क्या देखने आए तो हमारे साथ में आज भी सुभम है तो हम लोग फिर बनाने वाले हैं आज एक जॉयस्टिक से चलाते हैं ओके तो पहले थोड़ा सा डेमो दिखा देते हैं कि यह जॉयस्टिक से कैसे माना रोबो चलता है चलिए हां आगे सब गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग हेलो ठीक है स्टार्ट करते हैं ठीक है तो थोड़ा से इसको जूम करते हैं इस पर देखते हैं पहले दिखाते हैं कि यह यह रोबो कैसे हमारा चल रहा है तो यह हमारा रोबो है पर इस रोबो को हमने इंटरफेस किया है एक एक ड्राइबर आसी यह हमारा ड्राइबर है जिसको ने अभी ऐसे society किया है और यह एक और दोटाएबो लगा और ये हमारा ज्टिक है ठीक आप इसको चलाना है इस से जोईश्टिक्स क्या होती है सब बताएंगे अभी पहले इसको देखते हैं कि ये कैसे वर कर रहा है ये इसको जम लोग फॉरवड करेंगे तो ये रोबो को आगे जाना चाहिए प्रसेक्ट ठीक है अब इसको पीछे करने से पीछे आना चाहिए बिलकänge इसको पीछे करने से लेफ्ट किरने से लेफ्ट होना चाहिए राइट से राइच कि विल्कुल परस्ट बढ़िया चल ला है कि ठीक है कि थोड़ा सा अभी यह इसमें वायर थोड़े लंबे-लंबे हैं इसको भी हम लोग करेंगे छोटे कैसे करेंगे और इसको यह सारी सर्कुट्स के उपर रखके बढ़िया सब बनाएंगे पहले तो हम लोग को बेसिक सीख कि यह एक्शुल में यह कैसे चल रहा है हम लोग का अचली एक टेक फंड का क्लासिस जो ही है टेक फंड की क्लासिस का मेंन मोटीव है कि आप लोग को आप लोग को बहुत अपर बर्डर नहीं डालना है ऐसा नहीं है कि आप लोग को बहुत सारा चीजे बता दिया गया कि आ इसा नहीं है, हम लोग ऐसी चीज़ें टॉपिक्स ला रहे हैं, जिसमें लोग इस तरीके से आप लोग को डिलिवर करेंगे, कि उसमें कुछ चीज़ें इसे डिलिवर करेंगे इसमें, जिसमें आप लोग को आसानी से समझ में आ जाए और बहुत ही मतब इंट्रेस्टिंग खरए जैसे यहारा रॉभा मार रॉभा है, हमने रॉभा आगर ना बिल्क ने जाटे नहीं हम लोग कि आप लेकरी कि एसमें तो हम लोग प्लुय काइसे डालते हैं, भंट ऑन्म्म लोग सतल्ओर को अड़क में तो बहुत को आप लोग को होड़के लग कॉ आट्वा अगर आप लोग को सच में एक इंट्रेस्ट आ रहा है और आगे आप लोग को लगता है कि ये हमारे future में बहुत सारे काम करेगा तो हमें लगता है कि आप लोग के लिए बहुत ही beneficial होगा कि अभी हमने देखा है कुछ लोगों को कि काफी अच्छी डिगरी भी ले लेते हैं और लोगों को यह नहीं पता होता कि डायोट्स क्या होते हैं टांजिस्टर्स क्या होते हैं तो ऐसे डिगरीज लेने से और ऐसा पढ़ने से क्या खायदा है तो नॉलेज तो सबको हो जाती है लेकिन उस नॉलेज के साथ में हम लोग ये भी देखें कि कैसे एक्षूल में कंपोनेंट्स काम करते हैं कैसे चीजें वर्थ करती हैं और उसका प्रैक्टिकल कैसा यूज है तो जब तक हम लोग प्रैक्टिकल नहीं करेंगे तो मज़ा नहीं आएगा तो प्रैक्टिकल करना बहुत ही जरूरी है ठीक है चलो फटाफट शेयर कर दो तो हम लोग अपना ये रोबो बनाते हैं अपने सारे दोस्तों को इकठा करो बुलाओ उनको और जिन-जिनको बनाना हे और सारे समान जो है मार्केट में अभल मैं आप कहीं से वी परचेस का सकते हैं जिसके बानास घुल है उससा कोई इस UNE शू नहीं ऑनलाइन बहुत सारे जगहां पर बइल जाते हैं सारे समान और ऐसा कोई बहुत ही मैं वहिं उसकिभर नहीं कर रहा हूं कि जो अपने वाली चीजों को यूज कर रहा हूं, तो चीजे समझना है आप लोग को, और ऐसा भी नहीं कि आपको बडन लेना है कि यह क्या हो रहा है, चीजों को स्टेंडर बे समझना है और बहुत आसान बे समझना है, ठीक है? चलिए स्टारट करते हैं तो फ्लस्ट क्लासी में जोके पिवाल सीख था कि रोबो में रोबो काशिक करो कि हैं अभी अभी आने सिर्खेस में यह सिखेंगे और यहीं रोबो पर अब लोग सोचेंड के इस बना क्यों नहीं रहे हैं यह वाला रोबो ठीक है, तो कोई इस्यू नहीं है, यह वाला रोबो भी बनाएंगे हम लोग, आने दीजिए हम लोग को महां तक पहुंचने दीजिए, तो यह रोबो भी बनेगा, यह रोबो भी बनेगा, इसको बुलते हैं लगार, तो ऐसा नहीं कि मैंने फोटो लगाईगें तो फिर यह नहीं बना सकता है, यही रोबो को हम लोग इस तरीके से रोबो बना सकते हैं, लेकिन यह भी रोबो बनाएंगे, हम लोग इसकी भी किट बंगाएंगे और इस पर भी काम करेंगे, चलिए, चलिए, श्टार्ट करते हैं, तो कुछ चीजें हैं, कुछ कंपोनेंट्स हैं, औ और कुछ डिवाइसेस हैं जिसको हम लोग को समझना पड़ेगा कि एक्षोल में वर्क कैसी करती है जब तक यह चीज समझेंगे नहीं तब तक हम लोग यह नहीं समझ पाएंगे कि यह से काम कर रहा है ठीक है चलो बढ़िया गुड मॉर्णिंग हो चुकी है पर दें पर किसमझते हैं कि audino's और दुन क्या होता है और दुन कुछ नहीं होता है बस मैं अपने लेंगेंगेंगेंग में समझाता हूं कि और दून होता क्या है Audino's actual में unimicro processor micro controller का नाम सुना हो अब लोगों ने microprocessor जो कि CPU में लगा होता है तो तो, simple way मैं समझाता हूँ, कि क्या होता है, कि ये एक ऐसी device होती है, जिसमें हम कुछ code कर देते हैं, या कुछ link देते हैं, तो वो चीज को करता है, उसी way में करता है, that's it, हम लोग किसी काम को करते हैं, तो कुछ tea time बगता है, इसकी speed काफी fast होती है, लेकिन fast होने से, fast होने से फ कर ले, अपना intelligence लगाए, intelligence की बात करते हैं, तो intelligence के लिए भी codes होते हैं, तो उसके लिए भी हम लोग को उस तरीके से code बनाने पड़ेंगे, तो अभी ये हमारा microcontroller है, इसमें कोई intelligence नहीं है, हम intelligence अपना इसको देंगे, भाई, ये ये तुमको करना है, इस तरीके से करना है, तो वो उसके according वो काम करेगा तो अभी यह समझते है कि यह microcontroller होता क्या है microcontroller में यहां पर कुछ यह IC होती है ठीक है यह microcontroller होता है और ऐसा नहीं कि हम Arduino को microcontroller बोड़ते है Arduino कोई microcontroller नहीं है Arduino इस board का नाम है जैसे मेरा नाम है आपका नाम है और हमारा नाम अगर आदित, तो आईसा थोड़ी नहीं कि हमुआ हो इसका इनसान फिर इंसान औसमाेन एक मैर होता है और एक उसका नाम होता है, तो इससमाझे libraries की यह कि बोर्ड हमने बनाने की जरूथ क्यों पड़ी, वोड़ बनाने की जरूथ इसलिए पड़ी, प्योंकि मुझे इसको परग्राम करना होता है, अब हम इसको डारेक्टली परग्राम इसके अंदर लिख नहीं सकते हैं, तो मुझे कुछ चीजें चाहिए होती हैं, कुछ डिव तो फिर इसमें चलने लगता है और यहां से एक USB port दिया हुआ जहां से USB port करनेट करते हैं और यहां पर power देते हैं हम यह power 12 volt nearly 9 to 12 volt देते हैं और भी दे सकते हैं लेकिन अभी 9 to 12 volt safe zone है ठीक है और यह वर्क किस बोल्ट पर करता है यह 5 volt पर रहता है ठीक है अभी देखेंगे इसको हम लोग अभी यह नहीं समझते हैं यह बस यह समझ लों कि यह 5 volt पर वर्क करता है ठीक है अब बात करते हैं कि व्रड्बोर क्या होता है अभी audio में मैं इतनी समझा रहा हूँ बाकि audio की त तो अभी हमारे projects में कि वाल यह समझना है कि यह controller है, this is the mind of my project तो इसी की help से हम लोग अपना robot चला रहे है, यही मेरा robot चला रहा है, actually ठीक है, अब दिखते हैं कि breadboard कैसे होता है, breadboard, size अपलोग नहीं देखा होगा, colleges में, school में बहुत लोग use करते हैं तो ऐसा कुछ होता नहीं है, breadboard में, बस हमको समझना होता कि connections कैसे-कैसे होते हैं, breadboard में तो मुझे दिख रही है कि इसमें बहुत सारे points, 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 points बने हुए है, अब मुझे इस points को समझना है, कि यह points क्यों बने हुए हैं और इनका significance क्या है, purpose क्या है इनका, ठीक है, तो उसको समझने के लिए लिए लिखते हैं, यह points यह points बने हुए, यह points आपस में short होता है, यह पूरा short होता है, इधर वाला, यह इधर वाला short होता है, ठीक है, ऐसे ही इधर short होता है, ऐसे ही इधर short होता है, और इसी का अगर हम बड़ा वरिजन यूज करते हैं तो जो बड़ा वरिजन यूज करते हैं तो उसमें ऐसे ही एक और होता है वह लोंआपर गायब होता है तो say 1-2-345 यहां इदर है इसे 5-55 पुरा कनेक्ट होता है ठीक है और यह वाले कनेक्शन ऐसे ऐसे कनेक्शन होते हैं ठीक है इतना समझ जाया है कोई इस्यू नहीं होना चाहिए आप इसका परपस क्या होता है इसमें असानी क्या होती है इसको हम लोग कैसे यूज करते हैं तो अभी मौन लोग कि मेरे पास एक अगैं सपोस्कुर मैं पसके इक है ठीक है उस आइसी को मुझे में इसमें टेस्ट करना है उस आइसी से इसे हम लोग इसमें लगा पाएंगे तो अब दिखाता हूं आप लोग को आइसी ठीक आइसी जो होती हो इसकी पिंस ऐसे होती है किसा कि पंस ऐसे से होते हैं ठीक है है अब I線 में क्या होता है कि यह पिन्स ये फिंद सिब्स अब सबस्द करत की मानलू कि ये इस ऑई सीय है मोटर इदर गन्यक्त करना है तो एप अब मौन ले रहा है कुछ इसू नहीं है मोटर करना इस से दूसरा वाला ठीक है और इसी मोटर को इसी पिन से करना है और इसी पिन से इसको भी करनेट करना है ठीक है तो अब क्या करेंगे हम लोग कि अभी हमको इस पिन से इसको भी करनेट करना इस पिन से इसको भी करनेट करना तो अब मेरे पास लिम्टेशन आजाएगे कि एक छोटी सी पिन होती है इस पिन में हम सोल्डी करेंगे तो आईजी करा हो जाएगी तो हम लोग ग्रीड वोर यूज करते हैं देखो यह आई सी है हमारी है यह दिख रही होगी अब इस चोटी चोटी पिन्स को कनेट करने के लिए मैं डारेक्ट सोल्डिंग नहीं कर सकता हूं तो फिर हमारी खराब हो जाएगी तो मुझे आई सी को भी सेफ रखना है तो इसको कनेक्शन करने के लिए हमारे पास बॉर्ड होता है अब जैसे सबस्क्राइब की यह बोर्ड है हमारे पास में है ठीक है इसको मैंने क्या किया कि इसमें फंसा दिया इस तरहीके से ठीक है दिख रहे हैं बढ़ी हैं परफेक्ट तो अभी यह इस तरीके से इसको फंसा दिया मैंने अब इसको फंसाने से देखो यहां पर यह सारी पिंस के मुझे इतने सारे इतने सारे ब्लॉक्स मिल गए हैं अब अगर इस पिन को मुझे वन टू थ्री फोर वन टू थ्री फोर और एक फाइब का सब्सक्राइब होता है तो एक में तो आई सी फंस गई है बागी हमको चार मिले अब यहां से मैं एक पिन से चार वार अलग लग निकाल सकता हूं समझे तो अभी इसमें बोर्ट में स त्री प्र पॉर फाइफ शिक्स सेवन एट यड़न अथर पनी इदर और ये पूरिया सी फंस गई अब आई सी फंस लिए तो मेरे पास इस पिन इसके अंदर गूसे ही और इस पिन के मैं पास पास चारा पॉंट और मिल जाएंगे और यह आपस में अरे आम क्नेक्टेड हो आपस में पर यह वाले रहेंगे यह से कनेट रहेंगे और यह सब्सक्राइब और तुम को चाहिए और चाहिए ऑपना एक चार चाहते हैं वीड बोर्ट से अभी हमको 10 सब्सक्राइब का माणों को चला नहीं को डेखेंगे पीओ बनाएंगे बहुत चीजें होती है तो दोणा टाइम होता है हमको टेस्ट करना ही कि यह चलती है कि इसकी फंक्शनिंग कैसी है यह सारी चीज शोर को चेक करनी है तो सीधा हमने उठाया उसमें आएसी लगाई और सारे कनेक्शन कर दिये जैसा कि मैं आज करने वाला हूँ ठीक है तो यह बिर्ट बोर्ड के बाद आगे चलते हैं तो यह थोड़ा सा डिटेल में बताया गया इसमें तो देखो यह ऐसे शॉटेज होते हैं यह पीछे जो होती है इसमें यह अधर वाले में यह ऐसे शॉट है तो एक्शुल में मैं इतना टाइम क्यों दे रहा हूं इसकी पीछी रीजन है मेरा ब्रिट बोर्ड क्या होता है बहुत लोगों को बिल्ट बोर्ड चलाना भी नहीं आता है बिल्ट बोर्ड में अगर आप सब्कृट करते हैं शोटेशच को दोड कर लोग एlicy करते हैं तो इसको समझना ठोड़ा जरूरी है पिअ लेकिन आपस में नहीं नहीं है कि वह ऐसे से अग्ड को अब है कि अभी अभी हम लोग के इस वाले रोबो में और एक चीज और यूज़ हो रहा है है motor motor को directly हम लोग और यह चला दगते हैं क्यों कि हमारी motor से जो चलती है वह 12 पर चलती है अगर आप 12 पर चलती है और यह हमारा इंपुट तो लेता है लेकिन मैंने बोला था कि वह पांच बोल्ड पर कर सकता है पांच वोड की डिवाइस को अपरेट करना कर भी सकता नहीं भी कर सकता है उसकी पीछे limitation है कैसी होती है हमारा मैं कर दोलो जो होता है एक सार्टन एमाउंट तक करन का मतलब हो गया आधर हम वूपल टू आई इंटू आर परते हैं ठीक है तो अगर ये पांच बोल्ट है ठीक है पांच बोल्ट है अगर मैंने इसको 20 ंपयर रखती है तो जो करन्ट होती है वो मोस्टली 20 मिलियंप्यर होती है मिलियंप्यर या फिर 25 मिलियंप्यर होती है या फिर कुछ लेकिन मैक्सिमम 20-25 की बीच में होती है करण अब सपोस्ट पुरों की मोटर है मालों की हमने एक मोटर है मारे पास में जो कि पांच बोर्ट से अपरोट आउपरेट करता है तो क्या हम पांच बोर्ट से दे सकते हैं कभी नहीं देना चाहिए क्यों कि इसकी जो करन्ट रेटिंग है यह 20 मिलियंप्यर से ज्यादा करन्ट नहीं दे सकता है या 25 मिलियंप्यर से ज्यादा करन्ट नहीं दे सकता है अगर आ तो अगर बहुत बढ़ा मोटर होगा तो यह 1.5 भी पहुंच आएगा कोई दिक्कत नहीं है या और भी दो एंपयर पांच-पांच-पांपयर तक की मोटर्स भी आती है तो रोबो दोगारा में यही चलती है अब इतने एंपयर करन्ट चाहिए होगे तो अब यह देप आएगा इसको कभी नहीं दे सकता है तो इसी वह जैसे हम लोग डारेक्ट नहीं करते हैं तो उसके लिए मुझे एक बीच में एक आईशोरेशन चाहिए होगा या फिर हम वो बताना पड़ेगा कि करन्ट देना ठीक है सर्थ इस वेरी हाइड अरे नहीं बिलकुल आसान है परिशान नहों सब समझ में आ जाएगा अभी किवल बस यह समझो कि कैसे हम चीजह को बता रहे हैं बहुत कथिन नहीं है बिलकुल आसान है चीजिए को बार-बार करते रोगे ना जिसे होता है कि बहुत चीज़ होती है कि सीख सीख समाझना उस चीज को तो हम आपको सीख सीख के सिखा देंगे कोई चीज इंपॉसिबल नहीं सब कुछ पॉसिबल है और कुछ पाने के लिए कुछ फोना बढ़ता है थोड़ा सा टाइम है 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 तो कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम आ गए थी अभी कोई इस नहीं है अभी फिर से उसी पर आते हैं जहां था था तो मैंने कम्मेंट देखा था कुछ लोग ने बोला था कि सर थोड़ा हाड है इस वेरी हाड नहीं बिल्कुल आसान है आ रही है प्रॉपर आवाज आ रही है ठीक है अवाज आ रही है कि नौ सौन थीक है आए थिंग दिस इस फाइन ओके चलो ठीक है स्टार्ट करते है तो दोको परेशान होने की जरूरत नहीं है बहुत ही आसान चीजह है बस थोड़ा प्रेटिकल में आ रहे हैं तो अभी हम लोग ने जो सीखा था बेसिक्स में करन को बोल्टेज यह सारी चीजह उन लोग उसी सब चीज को लोग इंप्लीमेंट कर रहे हैं और कुछ भी नहीं है और उसी से इंप्लीमेंटेशन जो है कुछ आएसी में हुआ है तो घपड़ा नहीं रहा हूं मैं आपको बता रहों कि समझा रहों कि यह चीज़ें ऐसी वर करती है बहुत ही कॉंसेप्चुल में आप समझ सकते हो इसी को ठीक है चलो कोई इश्यू नहीं है अभी सबको सही हो गया तो हम लोग बात कर रहेते कि मोटर ड्राइवर्स ऐसी क्या क्या होती ह करती है जो हमारा नहीं पर पाता है अभी इतना समझते हैं कि मैं यह आईसी जो होती है वह कितने तरीके की होती है बहुत सारी चीज़ें होती है जैसे कि एल्टू एल्टू नाइन एट एच बिरिज एल्टू नाइन थ्री होती है और एसन सेवन फाइब पॉर फुर वन तो हम लोग आज इस वाली आशी को यूज़ कर रहे हैं और अगर आपको कुछ जरूत होगी समझना होगा तो बताईएगा कमेंट में तो हम इस सब पर भी करेंगे कि यह कैसे यूज़ करते हैं लेकिन बहुत ही आसान होता है कि सारे फंक्शन्स बिल्कुल स्टेम है कोई इशू नहीं ठीक है और एक बहुत अच्छा यह हम लोग में काम किया है एच ब्रिज बनाते हैं और वह किसे रिले से एक्ट्वल में यह सब भी एस ब्रिज से सी ही होती है तो यह जो होता है कि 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 ओके फाइन तो ठीक है कोई यूश्व नहीं है हम लोग हम लोग एच ब्रिज बनाएंगे यूजिंग रिले ठीक है रिले रिले से हम लोग ऐसे जो है एच ब्रिज बनाते हैं यह भी हम लोग सीखेंगे अभी देखते हैं कि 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 और आगे क्या-क्या है अब 298 की बात कर लेता हूं मैं थोड़ा सा एल 298 में बात कर रहा हूं अभी एत्सिक बता दूंगा मैं इस मडूल की बात कर रहा हूं कि यह मोडूल आता है हमारे पास। ठीक है जगो समझ वह इसमें थोड़ा सा चीजिए समझने वाली चीजे संसे आपको ही कि कौन से लगेगा 10 अपको यह निसमोझना कि मुडूल कैसे काम करता हूँ समझना कि हमको कैसे इस मुडूल से काम लेना है लेना सिंस शुरम देना अब तो छो चैंशे का कि रहा रहे जो जो यह नहीं कर चाहिए लोग कर दो तुम्हार पास लोगा सो होग इसमें दो तारे मतलगत तो इसको अब ही बताता हूं कि लिए 12 वोल्ट चीए होता है कि मेरे पास reci तो बारा वोल्ट से दोंगा तो बारा वोल्ट पावर यहां से देतेंगे ठीक है कि इसको यहां से मिल तो पहले इस इस मडूल को आउन करते हैं तो फाइव वर्ट इनेवल यह जंपर है यह जंपर को मेक्शोर करना पड़ेगा कि जंपर यहां पर अगर यह जंपर निकल जाएगा तो यह मडूल काम नहीं करेगा तो पहले इस जंपर को लगा दो तो इसको पांच बूर्ड मिल गया तो यह मत्पर का मत्राइबर क्या हुआ कि इसमें दो दो ड्राइवर होते हैं मत्पर की दो मोटर दो में निया दोनों चलानी है तो यह जंपर लगा एक इधर और विल्म यह जंपर लगा यह दो दोनों जम पर लगाया तो दोनों मोटरे चलिए अभी अपको क्या करना है कि ये सब लागा लगाया मिलेगा आपको ये इनेबल को ध्यानी नहीं देना इससलिए मैं भूला था इसको भी छोड़ को ठीक है इनेबल छोड़ दो अभी हमको क्या है कि कि लॉजिक पुर्स लॉजिक करना है और हमने पावर दे या कोण्ड तो यहां पर यहां पर मोटर कर दिया और इस तरीके से मोटर भी कर दिया नीचे किया यहां लिखते है लोग क्यों प्रफेक्ट्स प्रॉब्ल तक सुष्क के बिल्कुल सख्यां मोटर है अभी यहां थें तो हम को क्या होता है कि दो मोटर आँ हमको एक एक मोटर की दो है क्या तो वह आगे जाएगा या तो पीछछे जाएगा मैं इसको अगर लॉजिक होता है हम लोग डिश्टर इसले बात करते हैं डिश्टर्स में तो लॉजिक का मतलब होता है हाई बस मतलब कि हम पावर देंगे उसको हमने इसको पांच दिया तो चलने लगेगा पांच बोल्ट नहीं दिया तो नहीं चलेगा तो आपको किवल यह चार यहां से निकालने हैं और यह पांच बोल्ट करना है बाकि यह इनेबल इनेबल सब लगा रहेगा आपको सोचने नहीं इसके बारे में लगते आता है फरीदोगे मार्केट में तो बस यह लॉजिक होता है अभी मैंने बोला था कि मालू अभी आगे बताते हैं बस यह समझो कि यहां पर हमने अगर इसको पांच बॉल्ट से कजनेट किया तो आपके चलने लगेगा बाकी सब को बात करता तो दो साइट की मोटर से हमारी दोनों को एक साथ चलाना होगा तो मुझे इसको पांच इसको पांच देना पड़ेगा तो दोनों फॉरवड जाएंगे जैसा स्विच में होता सेम वही पंडिशन से और इसी तरीके से अगर मैं इसमें और इसमें पावर देता हूं पांच ब तो यह वोगा कि दोनों एक साथ पीछे आएंगी तो यह फारवड हो गया और एक तरफ भर ठीक है अब इसीस मेल न बुराएं तो एक को पीछी चला ऑफ और आगे ना विक हैं इतना स्कंटरेन मोर्ट में भी बारे चारइबंते अब आपको करते हैं लगाने के बाद में इनुछ सब्सक्राइब कर सकते हैं लेकिन थोड़ा औहिंर हो हम उसको डिस्रτες करने वाले हैं भी यह समझो कि जैसा हम लोग डारेक्ट निव करते थे वैसर लोग इससे भी करेंगे इसमें कुछ नहीं करना है बाकी यह सब कुछ autocar klima किसको कितना क्रण कि arc यह हम को मतलबinhos नहीं है अन्में समझें कि यह हमारा काम कर लेगा यह ऐसी होते हैं ठीक है चलो कि बढ़िया सब को समझ में आ रहा है ना ठीक है और इसी तरीके से फिर अगर हम इसमें आते हैं कि यह स्थेम हैसा इसमें नुने यह एल तु कुछ जी एये एल चुशेट फिरेट यह यह एल तु नइं त्री एक टीक यह एल टु नइं श्वेह एक पालीयर तेम उसमें भी नएव प्रमय आ यह मालों यह अभर मननों इसमीं लिखावागा भूए है हाई इसमें रिखाव और यह इदर बस पावर लिखा हुआ ऑँ लोगिक्स दिखो इसके यह है चारा वह है और यहां से कुछ इने रेगूलेटर लगा रखा है तो वहां से इसका OTR इन्फूर है और यह जम पर लगाया नहीं जो जो इसमें जम पास बस कुछ नहीं एचेशे कर रहे हैं हम लोग कोई कर रहे हैं विल्कुल रोख कोई मोडूल नहीं उसकर रहे हैं बिल्कुल लब समझ सकते हो कि बहुत आसान है और आज की अगर हम लोग बाहर जाएंगे कभी किसी के सामने तुमने की से इंटरफेस करते हैं और तुमने अगर आइसी सेंटरफेस करना सीख लिया हो स्फिकल ने शीख लिया तो मतर्थ लाइफ में कितना इन्हेंसमेंट रएग ऊगए तो समझते हैं इसको कुछ है नहीं सेम वही चीज़े है इसमें बस यह मैं उन्होंने क्या कहे था अलग अलग तो यह था उसमें यह आ पर जाधा ओंग और इनेवल उसमें भी था इंबन का जंपस रगी तो इसको भी पांच देद दो इसको भी पांच भोल दो दो प्रावर कोई इस्थ नहीं आप यह अब यह है । पावर मोटर पावार का मतनला वोल्ट लस्पराइम जतने मोतर चलेगी वैसे तो कोई इश्व नहीं आ know बोल्ट का मोटर चला दो तीस वोल्ट का मोटर चला दो और 36 मैक्सिमिम रेटिंग होती है तो हम लोग देते नहीं है इस पॉर अंडर 30 रखेंगे तो सेफ जुन में गए अब क्या है कि जो मैंने बोला सा लॉजिक एक लॉजिक या एक लॉजिक या चार वोला था तो कि इन खाव चार लॉजिक होंने चाहिए यह दोना हमारे यह मोर यह दोने में इसासा बिलकूल पढ़िया तुक्छ नहीं है ब्लकुल आपको करका दिखाता हूं पैसे कर चलाएगा तो चलेगा नहीं दौडएगा तो अब यह है जोईस्टिक यह है यह दिख रहा दिख रहा है तो यह इसी थी मारी यह जोईस्टिक है इससे लोग डाइब कर रहे थे आप लोग भी सीखिंग डाइब करना बहुत बढ़ियां सारी किसा ठीक है तो यह जो अश्रीक देख रही है आप लोगों ठीक है आभी चलने का देखो फॉर्वर्ड बैकवर्ड वोग पर रहे हैं लेफ्ट राइट बढ़ियां इतना बढ़ियां मज़ा आता है है ठीक है चलो मज़ा दोताब आए जब चलेगा चलाते हैं थोड़ा समझ लेते हैं जॉइस्टिक्स में बहुत डिटियल्स में जोर्गोदी नहीं जानेगी ठीक है जॉइस्टिक्स ऐसी होती है यह आगे पीछे इधर उधर सब मोग परती चारव तरफ मोग परती पोजिश्टिक्स में देखना पड़ता है एक दो तीन चार पांच पिंस है यह हमारा होता है जी अन्डी ठीक है यह मारा होता है प्लस पांफ ठीक है यह मारा होता है वी आ ट्रीश वी अलेक्स गाजिश सब늦न फैसे प्रेंट ही दियुक्री प्रेंट किREAM ज्लम गोंत तो यह सिँ अंदर यह ब्योंत आ किमीको मालओ आगाही रोबॉत वार tämä हो जार रहा दो हो नहीं रोकना है स्फोर जबावस तुमको आडलों करना जो कि हमारा प्रॉब्ट जारता रहे हो जो भीव जे हमने फिरेंट प्रेस ख़लता है हम नहीं कंट्रोल करने वारो चले हुआ है तो इसके लिएler स्वीश मेद आडल से दिया जादा है हम चाहिए तो इस पने रोबो को आटोमेटिक बना सकते हैं मैनुवल मैनुवल चला ही रहे हैं आगे पीछे दाए हम लोग खुद कर रहे हैं सुच है उसमें मैंने सेंसर कुछ लगा दिये ऑस्टिकल डिडेक्शन सेंसर्स जो क्या घरेगा आटो चला है चला करता है और उसको अवाइड भी करता है ऐसा नहीं कि डिलेट करकर बैठ गया अवाइड करकर उसको निकल भी रहा है ठीक है चलो बढ़िया है तो थोड़ा सब देख लेते हैं कि कैसे वर्क करता है एक्ट्वल में पोटेंसल स्टेट आपने सुना होगा है तो यह होता है हम इसका मैं टन माखने हो और यह सी मान लिए तो ऐसा नॉब तरीकर सा होता है मूव करने थी क होता है कि इसके आंब करको जो होता है रेजिस्टनट्स वह यह करते है आ रवी वरी विधल सकते है तो जब भी हम इसको इसके क्रोस करता है ठीक है विल्कुल सेम इसमें लगा होगा यहां पर साइड में एक पोडेंस यहां पर भी लगा होता है यहां इस तरीके से तो एक तरफ जीरो हो जाएगा एक तरफ हो जाएगा और बीच में रहेगा तो सोचो कि हमारे पास यह एक लाइन ठीक है यहां पर जीरो रेजिस्टेंस है यहां पर टैन किलोम है पर टैन किलोम है अभी बीच में यहां कहीं है हम लोग तो भीच में कितना होगा 5 किलोगा तो यह दर आगा उनुसे मैं एक दारसिंटी बाद कर रहो हुए इधर ऊदर कि बात नहीं कर रहा हुए इधर कि बात रहो थे solve करेंगे हम लोग तो यह वाला स्टरेक्शन स्टिelt मेरी आंटरा यहां से मुझको आ resigten सकते हैं यहां पर रहुत करें जो पवर निन आपर चुण बहुत है ग्रावर यहां टोड पर आया पर यहां तरहिए इस तरह पूरन और यह प्र आओथ होगे अज..! अच्छए तो सूचन ये ग्रान वोगा और ये इस राउंद गो ठीक है कोई उश्व नहीं आफ़ यह वोल्तेज़ बैरी करता रहेगा छोड़ो हमश particulary system करता है इसका internal structure क्यों को बना नहीं है हमझो तो बना बनाया मिलेगा हम इसको यूज करेंगे तैं किसे करेंगे during you και I éner contact thing वहता है micro controller में मैंने फ्टोड़ी से चीजे और बढलाता हो प्रक्रडरह करती कैसे करती करती है और पीछे क्यों को थे है वो हम लोग डिसकस करेंगे बाद ले लेक्स में अभी दम गिरी सी गर्रह ए मैं जो कि कि कहां कि बोल्टेज को रिट करेगा यह करता है कि मैक्रों कुंट्रोल कि सब्सक्राइब करता है लेकिन छे तो कभी नहीं रिट कर सकता है तो यह मेक्शूर करना पड़ेगा कि हमको जो सिग्नल दे रहे हैं वह पांच बोल्ट के अंदर हो कपांच को कुछ नहीं करना है यह एक्स वाले को वाले को कंट्रोलर के अधी से जोड़ देना है स्विच अगर यूस्ध कर रहे हो तो जोड़ो अभी हम लोग भी सुछ नहीं से यूस्थ कर शिंपल सा लोगिक है ठीक है बढ़ी यह अगर बस इसमें इतना ही काम करना है हम लोग को तो यह कनेंक हो जाएगा लॉजिक अभी क्या करते हैं लॉजिक देखते हैं कि यह कैसे कैसे जो है वर्क करेगा अभी अभी मैं कि आपको यह बता रहा हूं कि जो माइक्र कॉंड्र की एडीसी होती है ना तो अगर वह पांच वोल्ट है तो यह समझों कि जीरो वोल्ट को क्या करेगा वह जीरो पढ़ेगा और प्लस पांच वोल्ट को वह बस इसके बीच को कोई वोल्ट जोगा तो उसी की हिसाब से इसको वह तोड़ देगा बस मुझे इतना समाज़ना अभी मैंने बोला था कि जीरो का मतलब हो गया जीरो ओम रोजिस्टेंस माल लो या फिर इसको 10 किलों माल लो समझे बिल्कुल जीरो चला जाएगा तो जीरो देदेगा जब 10 किलों पर हम सेट कर देंगे तो यह एक हीजार तरीज है तो वैसे ही है एकस और वाई दो वैरिवल सेंसें बीच में तो बिल्कुल माल लेता हूं मैं परफेक्ट का मतलब हो गया कि 1024 अगर मानता हूं जीरो को वन काउंट करता हूं इसको डिवाइड वाइट टू करता हूं तो यह आता है फाइप वन टू ठीक है पांसो बारा तो मंदब कि इस रेंज का नंबर आफ पॉइंट की बात कर रहा हूं एक हजार चॉविस जैसे मैं बोलता हूं फैसे एक हजार तरही कर रहा है तो इसको यहां ने इसको माल लिया जब यह बीच में होगा तो यहां पर इकस की व्यूंत की वल्यीं बान सो बारा भान सो बारा होगी कोई इश्यु नहीं दिंगा कि चलिए अब इतना हो गया आद सब्सक्राइब हो गया बिशाय बीच में अब जब ले करहें लिए अगर यहर सामने रखेंगा लेकृसे ऐसे हैoffs अब उबने ऐसे बूला और ऐसे मूँव किया आगे यह मारा फार वर्वड हो गया यह मारा बैकवर्ड कर रहा है तो पोटेंसे श्टेट एक्स वाला है उसकी वैलू वैरी कर रही है इधर इधर तो मुम नहीं करा रहा हूंगा तो यह समझना है कि मेरा जो मेरा जो वैरियेशन है न वो किवल एक्स में वरीकर रहा है उधर जाएंगे तो यह सब्सक्राइब कर देगा तो इधर आ रहे हैं तो अगर यह दस ओम को रजिश्टन से कनेक्ट हो रहा है तो यह मुझे देगा एक हजार थेज बस यह हमारा लॉजिक कर देगा कि मतलब कि हमारा जो अभी परफेक्ट पांसो बारा तो नहीं होगा हमें लेंगे कुछ अब लेने के बाद में उसको समझें कि इसके तरफ अगर यूजर और अगर इस से एक लिमिट से उपर की तरफ जा रहे हो तो इसके पीछे जाने के लिए बोल ला है इसी तरीके से य एकसे से एकसे में देखो 1,000 तेईस उपर अगर हम करेंगे तो एक हजार थेईस हो जाएगा नीचे अगर हम करेंगे जीरो हो जाएगे बहुत आफानी समंझ में आना चाहिए कोई इस में हाड़ एन पास्जिक बिलुकुल आसान है ठीक है सबको समंझ में आ रहा है ना क किसी को को दिखत तो नही है दाजता है अठीक है कि बहुत हिस्कुआ है अब इसको समझते हैं कि थोड़ा सा कि इस आइशी को अपने doona के साथ मैं कैसे अनट करेंगे हमने फोन जैसे को कंट्रॉलर के साथ में कर दिया अभी इसको दिखाते हैं आप लोग को कि यह जोईस्ट्राइब भी अभी मैं दिखा रहा था ना तरफ दिखाते हैं तो आप लोग को कि यह वैलु कैसे वैरी हो रही है कि आप के लिए मुझे थोड़ा सा लेप्टॉप राना पड़ेगा ठीक है अभी श्क्रीन शेरिंग में थोड़ा प्रावल्लम हो रही थी तो अभी मैं अपने लेप्टॉप केस्ट्रीन दिखाता हूं आपलोको यह हमारा कोड है दिख्राओं साब बढ़ियों ठीक है बढ़ियों अभी क्या करना है हमको इसका ठीक है देखो दिख रहा है बढ़ियां से वैलूस आप मैंने बोला तो नम परफेक्ट चीजें नहीं होती है मैंने इसमें किवल एक्स और वाई की वैलू प्रेंट किया है तो अभी थोड़ा से इसमें मिस्प्रिंटिंग हो गई है एक्सिल में वहाँ पर जो जे लिखा हुआ है वह वी हो रहां चाहिए कोई इस्यू नहीं है इसा दिख रहा है कि अनुग दीख रहा है कि नो प्रॉब्लम है एक भी यह थोड़ा सा व्लू सही नहीं आ रही है कोई बात नहीं अगली बार हमें श्कुर्ण कर लेंगे बहुत परव्लम हो रही थे अगली बार मुस्केन श्यर करेंगे अभी यह वैलू मैं अन्यृतर पर नैंटियेट और 495 400 प्रेंट ग्रेंट इसको आगे कर रहा हूं यह इसको मैं आगे कर रहा हूं यह फॉरोड वह तो यहां पर इसकी वैलो चाहिए गजब आपने पर हजार तेस हो गया वार्वड करने पर एप मैं इसको पीछे कर रहा हूं अभी मैंने लॉजिक बना दिया इसमें तो यहë बैकवार्ट बैकवार्ड कर रहा तो यह जीरो हो गया और यह एक्स की वेलो देखो वैरी कर रही इसमें इसी तरीके से हम लेफ्ट और राइड करते हैं तो इधर देखो यह वाली जी रोगी इधर इसे तरीके से इधर वाली वेली जी रोनी एक हजार तीस होनी चाहिए अब बीच वाली में ज्यादा एफ्ट नहीं पार रहा तो अधरी सीज है एडिसी में थोड़ा सा डिवेशन होते हैं तो इसमें कोई इश्यू नहीं है चलो वापस आजाते हैं अभी हमाँ को समझाते हैं अधिक है जो एक्स की वालू नॉर्मल कंडिशन पर आ रही थी वह 498 आ रही थी और वाई की वेलू जो आ रही थी वह नियर अबाउट पाइफंद्रेड पॉर नैंट्ट एट पॉर ऐसे आ रही थी तो कोई इश्यू नहीं है बहुत जादा डिफ्रेंस नहीं है मन डिफ् है और जब हम इसको बिल्कुल इधर कर रहे थे तो यहां पर इस कंडिशन में एक्स की वेलू हो जा रही थी वह जीरो हो जा रही थी और वाई की वेलू जो है बहुत ज़्यादा चेंज नहीं हो रही थी उनियर अबाउट सिम थी इसी तरीके से हम पीछे जा रहे थे तो पीछे जाने पर एक्स की वेलू जो है वो बन जीरो टू थी ओर रही थी और वाई की वेलू जो रही थी वह भी नियर अबोट सेंटी ठीक है कि हम लेफ्ट राइट में नहीं किया तो यह हमारी फॉर्वर्ड और इसको रिवर्स बोल दो तो यह फॉर्वर्ड की कंडिशन हो गई यह रिवर्शी कंडिशन इसी तरीके से हम राइट की बात करते हैं लेफ्ट में क्या हो रहा था लेफ्ट में हमारी वाई की वेलू चैने और तो यह जो रही थी जो हम इधर कर रहे थे तो यह 0 हो रहाए थी और करस्पांड्मिंग एक्स की वेलू जो यह वह वह 4. कोई इशू नहीं है तो वाई की वेलू जो हो रही थी और एक्स की वेलू जो थी वो यही थी मैं पुशिश्च करूंगा के लिवार आपको इश्किन भी शेयर हो जागी और कोड भी डालना मता हूंगा कैसे कोड डालते हैं अभी यह लॉजिक समझ लेते हैं कि यह हमारे पा लेना है यहां पर हमको action लेना है ठीक है action action के साथ में किसों नहीं है एक गोकर को मां लिखा है उसको लॉजिक मैं बया रहा हूं कि इसनी नहीं क्या होना और सच्छ पुछू तो यहां कोडिम और कोडिमा में tell नहीं होते हैë और वेलू तो नहीं होता है पास तो आएंगी ये लोजिक तुमने कैसे बना यह इंपोर्टन्स होता है की कैसे लोजिस तूम बना रहे हो ऑगो चलता समस्क्ते अब इस मैं बोला हूँ कि फॉर्वर्ड फॉर्वर्ड रिवर्स लेफ्ट और राइट चारी लॉजिक है रोबो को फॉर्वर्वर्ड करना है पीछे ले जाना आगे करना पीछे करना है लेफ्ट करना राइट करना कि फॉर्वर्वर्ड के लिए क्या करना पड़ेगा अब देखो फॉर्वर्वर्ड क कि बीच का एक मिडिल लेते हैं तो सब्सक्राइब कि अभी हमने करें तो पांसो बारा आया था तो मैं इसका मुडिल लेना चाहता हूं तो मुडिल लेने के लिए पांसो बारा को दो सो डिवाइड कर दो कित्ता आ गया है कि अगरे तो फिव्टिफाइब कि कोई इसे नहीं है कि एक और चोड़ तो यहां दूसे पन हो जाएगा थीक है तो दूसे चपन तो दूसे चपन तो नियर अब आउट हमारा जोए कलकुलेशन कहता है कि दूसे चपन यहां पर मुडिल में होगा अब तो चोब कोई इसे नहीं 256 कि 256 एक्स की वैलु अगर 256 से जीरो के तरफ जा रही है जीरो से जा रही है तो मुझे तो 100 पर से शूर है कि मुझे उसको आगे भेजना ही भेजना है तो मेरे पास बांडी कंडिशन क्या गई कि 256 कि एक्स को हम क्या करें एक वेनवर वेनवर एक्सिज लेस दन टू फिप्टी सिक्स टू फिप्टी फाइब जब भी एक्स की वैलू कि 256 से कम हो पार्टेंट पर मतलब भी नहीं है ज़ा वाई एक्स की वेलों हमने चेक्किया कि 256 से कम है कम मिली मुझे को हमने का आगे जा तू इसको मैंने इग्नॉर कर दिया अब फिर मैं आता हूं पीछे मुझे ले जाना पीछे मुझे ले जाने के लिए डखो अभी इसको तो रहाओ टिक है इतना है कि अगर जाने के लिए देखो ये पांसो बारास से इसमें जाने के लिए 1023 से पांस वारा की बीच में वेरी कर रहा ठीक है कि अब हुआ क्या अब हम इसका हाफ लेंगे तो इसका इसका डिफरेंस किता हो गया इसका और मतब पांस कि इसकी बीच में कितना हो गया कि 256 यह नहीं ठीक है इसकेस की बीच का दिफ्रेंस होगा 500 512 इसकेस की बीच में भी डिस्प्रेंस जोगा पाउंस बारा होगा ठीक है इसका मैंने हाफ के तो किता जाता 250 256 ठीक है 256 जाता अब मैं क्या करूंगा कि पाउंस तो एक हजार तेईस और पाउंस बारा का मिडिल जो होगा वह क्या होगा पाउंस बारा प्लस 256 ठीक है तो यह एक एक प्रॉक्समीट कितना है ग्रेटर दन देवन सिक्स्टीएट जब भी सेवन सिक्स्टीएट जाद हो जाएगे उसको पीछे ज़लेंगे इसको पीजिए टार से पिलाल अभी इस लोजिक में इसी तरीके से फिर इसमें आए तो मुझे एक्स की वैक्स की वेलुक्त की जरूद नहीं पड़ेगा तो स तो मतलब कि वाई इस ग्रेटर देन सेवन सिक्स्टीएट कोई इश्यू कोई इश्यू आ रहा है नहीं बिल्कुल नहीं और राइट में वाई की वैलू लेस्ट दन इस अंचीश्यू आ यह लॉजी वारा और अगर इस कंडियों को फॉलो करता है तो यह चीज़ें हो जाए एक लॉटकूल कर दो यह करो यह वा तो यह कर दो यह और यह कर दो आगर इसमें से कोई नहीं हुआ तो इस्टॉप हो वाने सब्सक्राइब선 कर दो हुआ है अलगी करना जांवन सब है यह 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 नहीं तरह यह यह तकर हम अगे यह एक सा इस लेख लिए तो यह करो मैं के साथ में पिंस का अभी जोईस्टिक का खहला समझ में आ गया जोईस्टिक कैसे काम कर रही है अब थोड़ा समझते हैं कि मोटर ड्राइबर को हम लोग कैसे चलाएंगे अपने ओडिनो से ठीक है या अपने कंट्रोलर से तो यह ओडिनो होता है ओडिनो में कुछ पिंस होते हैं तो इसमें नंबर लिखा हुआ है जीरो वान टू त्री फोर फाइब सिक्सेवन सेवन तक इदा रहे एट नाइन टन एलेवन तोल थर्टीन थर्टीन तक इदा रहे ग्राउंड है और फिर इदर यह जीरो से लेकर फाइब तक है वी नहीं अभी मैं आपको लोग को इदर आइब वोल्ट भी दे रखा है इन तो यह पांच वोल्ट पावर देनी थी यहां पर तो यह पांच वोल्ट यहां पर दे रहा है अभी यह पांच वोल्ट इतना कम है मना बहुत कम है और यह आइसी को भी बहुत कम चाहिए तो यह पांच वोल्ट से पांच वोल्ट करनेट कर दिए इसको पावर सप्लाई मिल यहां पर एक मोटर कनेक्ट कर दिया यहां पर भी एक मोटर कनेक्ट कर दिया इतना काम हो गया अभी में थोड़ा सा तो अब उस 12 वोल्ट का पॉस्टिव हो यहां पर आएगा कि मोटर इंड में क्योंकि हमारी 12 वोल्ट की मोटर है ठीक है और इसका भी निगेटिव या ग्राउन जो है इसके ग्राउन से करेंट हुआ है टिक है कोई इस्पेंड बिल्कुल परफेक्ट है सेंड वही कनेक्शन जो मैंने पहले बाद था एल्टू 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 नाइन की साथ में त्रीक शाथ में कोई इस्वश्व नहीं है ठीक अभी समझने वाली चीजह क्या यह पावार सब्लाइब कर समझने आ गए और एंटू एंटू इवल इधर है तो तुमको पांच बोल्ट भी देना पड़ेगा क्योंकि इसको नहीं दोगे तो फिर मोटर में चलेगी वो इसको वो इसको समझता है कि जब तक हम इसको मिलेगा निक प्रकिये आगे नहीं हमको कामी नहीं करना है बस सिंपल सी तो यह इस है एक थो झाओ चाओ चार पिंस्वस्ति नहीं इसको मानलayan कि पिन वन इसको पी टू कि दू मैंने आ इसको मैंने पीडिवान लिए इसको मैंए भेली मल लिए यह विंग लिए थे को विए टीप है 32 पास में आब इस चार ऊपिन ने क्या किया मैंने दो तेन चार पांच यह चार रुड़ है टो यह फॉर्वर्वर्ड है तो मैंने इसको फिल मैं पीज़नत कर दिया और यह फारवर्व मامने लिया हैई फीड़ होगा और यह फष्टिग फॉरी समें तो तो मोटर्स में जो थी ना फारवड बैकवर्ड होट है डारेक्षण सोती हैं अगर मालों कि तुमारा मोटर इदर गुम रहा है तो सही हो गया तो ऐसा कोई इशू नहीं हो सब चीह हो जाएंगी तो यह connection हमारे हैं इसके अब इसको थोड़ा सा मैं इसको निकाल रहा हूं सारा चीज है इसको मैं फिर से कर रहा हूं यहां पर और फिर इसको चलाते हैं अभी फिर से एवर मैं चलाया था स्टार्टिंग में तो बना रखा हुआ था अभी इसको फिर से निकाला हूं यही connection इसमें कर रहा हूं ठीक है जो प्रॉब्लम्स आएंगे वो प्रॉब्लम्स वीरिम लोग डिगर करेंगे ठीक है चलिए दिश्टार्ट है ठीक है अभी देखू है यह सारे connections को मैं निकालना हूं कि यह है है यह इसमें लगा डिया है सिम्पल से प्रॉन कर दो 1 अधिक्वल सिंपल एक डिश्टार्य लगे गुए है ठीक है इस आइसी को इस आइसी में मैंने बोला था आई सिकव आई सी में डिखो फिर नंबर वान नहीं लिखे का को मोजा ल३र्फिन नुबर 1 2 3 4op a 45 ऐधो by number four of your number five देखो अदो धो कितना है है ग्राउंड है पिनने अदो और इसनी को नंबरिंग करने का तरीका जो होता है इसमें दो एक नौच बना होता है इधर नौच के नौच के लेफ्ट साइड में很多 10 विफो बिल्कुल बारे नौच सामने को इसरफ होगे तो जो इसका left side होगा तो नोच के इधर साइड होगा यह तुमारा pin नंबर एक होगा दो 3456 जो भी होगा 789 10 1111 इसका इधर होगा है ऐसे पिर इधर से यह पिन नंबर होती है मैं इसकी गिनता हूं वन टू ठी पॉर पाइप सिक्स्ष एवन एट नाइन तैन इलेवन ट्वल थर्टीन पूटन तो ये इस तरिके से अम लोग उसको काउंट करेंगे अब मैंने बोला कि पिन नंबर है कि पिन नुमर वन टू थ्री पॉर फाइब पिर नंबर फोर पिरilla हो तो पिन नंडर फोर मनें पूर अच्च काटा सब निकाल सबस्ट तो यह मैंने इस वैसि इसे तरीके इधर भी है 12 और 13 तो इधर 12 और 13 तो इसमें पर नहीं है अधिक है यह ग्राउंड सारे आपस में करनेक्ट हो गाए अभी आपस में नहीं करनेक्ट है इन दोनों को भी आपस में करनेक्ट को दो कि कर दो दो ड्याव अधिक है झाल सब्सक्राइब को इसारा काई घ्रा फैर्प्स को अधिक है यूदू मोटर मोटर्स की लिए मॉटर के मारे पास चार्था या वाला एक साइट को रिपेज़न कर रहे हैं अभी मैं ऐसे लगा रहा हूं बहु अगता हूँ कि ये आगे-पीछे बीछ यह जविए तो पूली हिसमय दीवार्श करने करने सब्सक्राइब हो मौध तो बो ग्राउंड के चश्ट उपर नीचे क्या मौटर लगी में तो ग्राउंड ज़ां तिम ने किया उपर वाली पिन मोऌटर की होगी वे एक और उसके ज़स नीचे वाली मोटर के को एक यह कนने का对 puppy इसी तरिक से दुसरी मोटर भी करने क sh पियह देरो भी यह देख रही है तो भी आश्री ओडिये थी अधिक्स वह उसके बाद फिर मैंने कहीं है इस पाउर सप्लाइब के पिन्स पाउर सब्लाइब नियुक्त पार माद कर दिए पाउथ लाइब हम लोग सुचान बाद में करने ठीक है ग्राउंड को ग्राउंड से कमन कर दीज़ें कि अग्राउंड लगा दिया मैंने और यह पावर वाला का जाएगा सबसे नीचे इधर तिनल रही है नमबर एट नीचे आता नमबर एट पर यह ओगया और ग्राउंड पर यह हों तो पांच वोल्ट देते हैं और पांच वोल्ट का वायर रहा है अब यह अफ्सक्रम करता हूं पाँच वोल्ट किस पर जाएगा फिर नंबर 16 पर करने के लिए मूझे पांच ऑल्ल और अभी वोचा हो और है अबम दो करना अँःक मोटर वन को करना मोटर तूब करना मॉटर वन को इने कलिए मुझे पांच बोल्ट देना प다면 परें तो यह पांच मैंने एक त्यार लगाया जम पर और उसको इनेबल वाली पिन पर इनेबल वाली पिन पर पहली पर लगा दिया और इसको लगा पांच पॉल्ट कर ठीक है इसी तरीके से थोड़ा थोड़ा वाला तारन इसको पीछ नाथ बड़े वाले इसको लगा को कि पाहली पिन और पांच बूल्ट आरी इस इस्टीन नमबर पिंपर तो पहली पिन को और इसी तरीक से 5 वाले को हम सौड करेंगे किससे कि नाइन नमबर वाली पिंट तो यह अधिक है देखो पहली ग्राउन को मैंने आपस में पास में शौड कर दिया और जो में वाला ग्राउन था उस वाले में तो जोड दिया ठीक है और जो बारा वोल्ट आ रहा था वो मैंने बारा बोल्ट जे दिया पिन नंबर एट को ठीक है कोई आप मुझे जोड़ना है इससे मोटर के तार निकालने हैं और अपने ओडिनो को अभी ग्राउंड कॉमन करने यह ओडिनो बता है कि यह यह ओडिनो भी मैं फिलाल यह कुझ जॉस्टिक बताता है मैं जॉस्टिक को अधा गशेक्क जॉट टियुक फूर नी है श्तिक्स को मैंने बोला था ऐसे इस का है चय highly जैनक क्या हो कि इस तरीके से मैंने जोड आज तो यहाँ पिन ढवारी क्या है कि प्ल्ड- favors vrx we are we are choire written ठीक्व करके और एक सुच का भी मैंने जोड लिया है सुच वाले को मैं अगले में दिखाऊँगा अभी इसको वापस जोड़ते हैं फ है दो beginning और चर्श में लेको से मनेुंए विंदर है ग्राउड ग्राउड फाइब तो ग्राउड को ग्राउड इसे तो ग्रांड ओगया थो दों गए ठीक है इसी तरीके से जो हमारा वी आर एक्स है VRS को मैं A0 से कनेट किया हूँ VRS को A0 से VRS को करेडू से और स्विछ को मैंने A3 से और रखा है अभी अभी मैं इसको इसको यूज नहीं कर रहा हूं अभी सो कनेट कर रहा हु तो यह हो गया connection जोईस्टिक जो अभी दिखाया था मैंने वेलू जारे थी वह इसी connections पर आ रहे था ठीक है अभी आपके इसके साथ में किछी और करते हैं पहले इसका ground कॉमन करते हैं यह कि यह हमारा क्या है ground इस ground को मैंने क्या किए कहीं भी किसी भी ग्राउंड से साथ जोड़ी है कि यह जोड़े हैं अब मुझे चार लॉजिक्स कितार चाहिए होंगे यह लॉजिक्स वाले चार है कि कि लॉजिक्स वाला तार क्या था मोटर की जेस्ट ऊपर मतब कि नमबर सेकंड नमबर सेकंड ने दर हो गया फिल सेकंड थर्ड फोर्ट इस नमबर सेवन ते नमबर सेवन ते कि अधेए हैं देखो ते नमबर टू से निकाल लिया तिर नमबर से निकाल लिया दो आधर निकल गया दो यह यह लिए और इदेर हमारा हो गया पिर नमबर टैन नमबर शिप्ट्टिम ठीक है दो इदर से निकार ठीक है अब इससी को और्डिनिक साथ करेंगे मैंने बोला था कि इधर को पिन नमबर दो से तो कि शुब रहा कि अगया ओके हां थोड़ा ने पूश्व आ गया था कोई बात नहीं चलने लगाया भी बिल्कुल परफेक्ट ठीक है तो अभी हम लोग इसकी कनेक्शन्स की बात कर रहे थे हैं तो यह पिन नमबर टूपर कनेक्ट हो गया यह पिन नमबर जो है हमारा पोर करो गया ठीक है और इसी तरीके से इधर वाला जो है पिन नमबर थ्री और पिन नमबर शिक्स कि ठीक है यह विल्कुल कmtक्शन्स पूरे लग दें है इसकोई इस्वं नहीं होना चाहिए बाकि जो क्नेक्शन्स मैं डिकाब स्すंस किया है और बिल्कुल परफेक्ट है ना बाकि मोटर्स थोड़ा तो इधर उदर करती है तो उसको हम टेंग प्रइस्ट है, पॉजिशुने, पावर को तो आप इसको पावर देता है आए अब हमश्ट तो अभी चल तो लेकिन थोड़ा स्पूडिस की कम है देखते हैं कि अच्छा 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 एक मोटर नहीं चलिए ना इस विश्यसे से अच्छा आउ इसका तार्म खला साइव और कोई इस्यू नहीं जो में उसको सर्केट बनाये ना तब बढ़िया चलेगा कि इसका अब चलोका है के अब झाल तो कुछ वायर का पंगा था अभी इस ही हो गया हुआ इस हुआ हुआ है तो हमारा यह जोईस्टिक से जोए ना तो वह बढ़िया चलता है अभी जो भी लॉजिक्स हम लोग बटन दो दो बटन एक साथ जाब आ रहे थे तो वह सबसेब फुर्सत है अभी यह विल्कुल परकल्ट चलता है चलिए ठीक है तो अभी हम लोग का आज का था जोईस्टिक से कैसे रोबो चलाएंगे अभी इसमें बजना आए आप लोग को तो अभी तो थोड़ा टाइम का इश्यू है तो अगले लेक्शर में अगर आप लोग स्पोर्ट चाहिए होगा तो फिर कमेंट करिएगा तो मैं कोड को डिस्क्राइब करूंगा अधर्वाइस फिर हम लोग अपने आगी टॉपिक्स पर चलेंग को अभी तो मैं करूंगा तो मैं को